हेलो एवरीबडी में निशा पांडे आपकी सबसे पसंदीदा वेबसाइट स्टीट फूर डॉट कैफे से आज में आपको बताने जा रही हूँ फिरोज़ाबाद के बारे में फिरोज़ाबाद उत्र प्रिदेश का एक सहर एवं जिला मुख्याला है यहाँ शहर चूडियों के निर्मान के लिए प्रसिद है यहाँ आगरा से 40 किलो मीटर दूर और राधानी दिल्ली से 200 किलो मीटर की दूरी पर पूर्व की तरफ इस्थित है इस शहर को फिरोज़ा तुगलक ने बसाया था फिरोज़ाबाद में मुख्यता चूडियों का कारोबार होता है यहाँ पर आप रंग विरंगी चूडियों को अपने चारो ओड़ देख सकते हैं लेकिन अब यहाँ पर गयास का कारोबार भी होने लगा है यहाँ पर कांच का अन्य सामान जैसे कांच के जूमर भी बनते हैं घरों के अंदर महिलाएं भी चूडियों पर पॉलिश लगा कर रोज़गार अरजित कर लेती हैं भारत में कांच का सरवाधिक फिरोज़ाबाद नमक छोटे से शहर में बनाया जाता है इस सहर के अधिकांच लोग कांच के किसी ना किसी समान के निर्मान से जुड़े उद्यम में लगे हैं सबसे अधिक कांच की चूडियों का निर्मान इसी सहर में होता है रंगीन कांच को गलाने के बाद उसे खीच कर तारों के समान बनाया जाता है और एक बिलनाकार धांचे पर कुंडली के आकार में लपेटा जाता है स्प्रिंग के समान दिखने वाली इस अरशना को काट कर खुले सिरे वाली चूडियों चूडियां तयार कर ली जाती है अब इन खुले सिरो वाली चूडियों के विधी पूरवक ना सिर्फ ये सिर जुड़े होते हैं बलकि चुड़ियां एक रूप भी हो जाती हैं ताकि जुड़े सिरो पर कांच का कोई टुकड़ा निकला न रह जाए यह एक धीमी प्रक्रिया है जिसमें कांच को गर्म होगा ठंडा करना पड़ता है अलिकर इंस्टिटूट गजट सन 1880 की प्रेस्ट एक हजार तिरासी पर उर्दू के कभी मौलाना उलताफ हसन आली ने लिखा है कि फिरोजाबाद में खजूर के पट्टे की पंखियां एशी उमदा बनती हैं कि हिंदुस्तान में शायद ही कहीं ब यहां कांच उद्योग का प्रारंब नहीं हुआ था आग्रा गजटियर 1884 के प्रेस्ट 740 के इनुसार उस समय फिरोजाबाद में लाख का वेविसाई भी अच्छे इस्तिती में था या वेविसाई कालंतर में समात हो गया परंतु वर्तमान में भारत में सबसे अधिक पूरिया सजावत की कांच की वर्स्तुएं वैग्यानी कुपकरन बल्ब आदी फिरोजाबाद में बनाये जाते हैं स्ट्रीट फूट केफे से आपकी होस्ट निशा पांडे